देखिए, हम लोग समझेंगे दैट के बारे में। अपना दैट जो है वो आपका एक प्रोनाउन भी है और वो आपका एडजेक्टिव भी है। अगर मैं कहूँ कि that is my pen, that is my pen, तो पेन जो है यहाँ पे अपना नाउन हो गया, यानी कि ये वाला पार्ट चला गया हमारा प्रेडिकेट में, और दैट के बाद ठीक आई मेरी वर्ब, तो यहाँ पे दैट मेरा हो गया एडजेक्टिव। अगर मैं कहूँ सॉरी प्रोनाउन, अगर मैं कहूँ that pen, that pen is mine, तो अब यहाँ पर ये सेंटेंस में हमारा दैट जो है वो ये नाउन के बगल में है, इसलिए यहाँ पर हो जाएगा एडजेक्टिव। हम सेंटेंस में ये सीखेंगे, इस लेक्चर में ये सीखेंगे यहाँ पर कि पूरे ग्रामर में, हालांकि मैं हंड्रेड परसेंट तो नहीं कह सकता हूँ कि सभी जगह ऐसे ऐसे आता है, क्योंकि उसको कवर करना काफ़ी मुश्किल है। एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जो बहुत ही गहरी बातें हैं या फिर अलग-अलग टाइप की बातें हैं, जो उसके कॉन्सेप्ट्स हैं वो कहाँ कहाँ यूज़ होते हैं, वो हम सभी चीज़ें सिस्टमेटिकली तरीके से देखेंगे। कहीं पर who मिलेगा, कहीं पर which मिलेगा, कहीं पर कुछ मिलेगा, कहीं पर whom मिलेगा, तो वो वहाँ पे आएगा कि नहीं आएगा, कैसे आएगा, क्या आएगा, वो सारी बातें देखेंगे और उनको रिमूव करके क्या दैट आएगा, अगर आएगा तो वो किस कंडीशन में आएगा, उन कंडीशंस को हम लोग ध्यान से देखेंगे। अब दैट का जो पहला यूज़ है वो सुपरलेटिव डिग्री के साथ में होता है। दैट का यूज़ सुपरलेटिव डिग्री के साथ में होता है। सुपरलेटिव डिग्री का मतलब क्या हुआ, हम लोग भी पढ़ेंगे एडजेक्टिव वाले पार्ट में, जहाँ पे डिग्री ऑफ कंपैरिजन एक सेपरेट वीडियो हम लोग देखेंगे। हालांकि हम लोग ये चीज़ जो है ट्रांसफॉर्मेशन में बहुत ही डिटेल में देख चुके हैं, आप चाहो तो आप उसको देख सकते हो। अच्छा, सुपर डिग्री का मतलब क्या है, जैसे कि this is the best boy, this is the best boy, अगर हम ध्यान दें तो the best हमारी सुपरलेटिव डिग्री है। This is the best boy whom I know, ये सबसे, ये सबसे बेस्ट बॉय है जिसको मैं जानता हूँ, जिसको मैं जानता हूँ। बहुत से लोग कहते हैं कि हिंदी का अर्थ से इंग्लिश काफ़ी आ जाती है, लेकिन मैं कहता हूँ कि हिंदी अर्थ से 99% इंग्लिश नहीं आती है। अब ये 1% कहाँ पर हेल्प करती है, जैसे पजेसिव वाले आपको सीखने हो, जैसे कि अपॉस्ट्रोफी एस आएगा कि अपॉस्ट्रोफी आएगा केवल वहाँ पे कहाँ लगेगा, किस सेंस में लगेगा, वहाँ पे अर्थ निकालना कोई ज़्यादा ज़रूरी होता है। या फिर हम लोग सीखें, अगर आपका जो हमने लेक्चर देखा था प्रोनाउन के इसी के अंदर कि ऑफ which आएगा कि whose आएगा, तो वहाँ पे थोड़ा अर्थ निकालना पड़ रहा था, तो कहीं कहाँ कहीं पर अर्थ निकालना पड़ता है, कहीं कहीं पर अर्थ नहीं निकालना पड़ता है। तो जहाँ मीनिंग की ज़रूरत होगी वहाँ पे उसको समझना पड़ेगा। It doesn't matter you are making the meaning with the help of Hindi और English, you have to understand the meaning, it doesn't matter which language you are using. तो हमें ये ध्यान देना है कि हमें वहाँ पे कौन सा वर्ड कैसा यूज़ करना है वो डिपेंड करता है कि हम उसको समझ कैसे रहे हैं। खैर समझते हैं यहाँ पर। तो अगर हम ध्यान दें जो हमने सीखा था who और whom में डिफरेंस, तो ये सब्जेक्ट मेरा हो गया, ये मेरी वर्ब हो गई, एक पेयर पूरा। ये मेरा सब्जेक्ट है, ये मेरी वर्ब है, ये एक पेयर पूरा। तो इस सेंटेंस के अकॉर्डिंग तो यहाँ पर whom सही है, लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि इस सेंटेंस में सुपरलेटिव डिग्री आ गई है। जब सुपरलेटिव डिग्री आती है तो वो अपने साथ में who, whom, which कुछ भी फॉलो नहीं करती, सिर्फ और सिर्फ वहाँ पर आता है दैट। क्या आता है? That. Clear? This is the best day, ये सबसे अच्छा दिन है, which made my day, जिसने मेरा दिन बना दिया है। अगर हम ध्यान दें तो which जो है एज ए कंजंक्शन भी यहाँ पर यूज़ हो रहा है और एज ए सब्जेक्ट भी यूज़ हो रहा है। क्यों? दो सेंटेंस जोड़ने के लिए कंजंक्शन का काम कर रहा है, साथ ही साथ इस मेड का ये सब्जेक्ट भी काम कर रहा है। तो इस सेंटेंस में ये which मेरा सब्जेक्ट है, लेकिन छोटी सी प्रॉब्लम क्या है कि यहाँ पे सुपरलेटिव डिग्री का यूज़ हुआ है। सुपरलेटिव डिग्री अपने साथ में लाता है वेरी गुड, तो यहाँ पे which की जगह आ जाएगा दैट। अब आपको बातें क्लियर हुई होंगी। फिर आगे बढ़ते हैं, for two nouns living and non living. कहने का मतलब ये है कि जैसे कि मान के चलो अगर मैं यहाँ से द हटा दूँ, sorry best, this is the boy whom I know, यह वही लड़का है जिसको मैं जानता हूँ, तो इस सेंटेंस में मेरा whom सही होता। अगर मैं इस जगह पर, अगर मैं इस जगह पर कर देता जैसे dog, this is the dog, boy हटा करके, यह वही डॉग है जिसको मैं जानता हूँ, तो फिर यहाँ पर हम लोग whom न लगा करके लगाते दैट, क्योंकि नॉन लिविंग के सेंस में डॉग को ले आते हैं, जो एनिमल्स होते हैं उनके लिए तो दैट आता है, which आता है, which I know या फिर that I know, दोनों पर सेंटेंस सही होंगे। इसकी डिस्कस करेंगे अभी आगे चलकर। लेकिन अब मैं कहता हूँ कि मुझे एक लिविंग भी चाहिए, एक नॉन लिविंग भी चाहिए। अब क्या करेंगे, क्योंकि लिविंग अपने साथ में लाता है who या whom, और नॉन लिविंग अपने साथ में लाते हैं या फिर एनिमल्स अपने साथ में लाते हैं which या दैट। तो सॉल्यूशन क्या है, सॉल्यूशन देख लो। पीपल नो मी, लोग जो हैं मुझे जानते हैं, और एंड my dog, यानी कि लोग जो हैं वो मुझे और मेरे डॉग को दोनों को जानते हैं कि ये मेरा ही डॉग है। which is strange here, जो कि बड़ा अजीब है। मतलब जो लोग जानते हैं ना कि ये मैं और मेरे डॉग यहाँ पर जो हैं, ये बड़ी अजीब बात है यहाँ पर उनके लिए। उन्हें ऐसा लगता है कि यहाँ पर डॉग और एक इंसान एक साथ नहीं रह सकते हैं। कुछ इस सेंस में ये सेंटेंस लिखा हुआ है। अब छोटी सी प्रॉब्लम निकल के आती है कि मी के अकॉर्डिंग तो फिर यहाँ पर whom आएगा और डॉग के अकॉर्डिंग फिर यहाँ पर दैट आएगा या which आएगा। अब क्या करें, जब ये दोनों कॉम्बिनेशन मिलते हैं, जब ये दोनों कॉम्बिनेशन मिलते हैं तो इनके लिए जो कंजंक्शन फिर हम लोग लेते हैं वो केवल और केवल दैट आता है। दैट जो है वो लिविंग और नॉन लिविंग दोनों को, यानी कि एनिमल को अपने अंदर इंक्लूड कर लेता है। ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग that use करेंगे which की जगह पर। सेंटेंस हमारा करेक्ट नहीं है, इनकरेक्ट अभी भी है। दैट गलत नहीं है, दैट तो सही हो गया, लेकिन सेंटेंस अभी भी गलत है। हमने ये सीखा था जब किसी सेंटेंस में कोई कंजंक्शन जब लगा होता है तो उसके बाद आने वाली जो वर्ब होती है, मेन वर्ब या हेल्पिंग वर्ब जो भी होती है, वो उसके पहले आने वाले सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आती है। तो हम चेक करें दैट के पहले सब्जेक्ट कौन है, इसका एंटीसीडेंट कौन है बल्कि, तो हमने देखा डॉग। तो अब ध्यान दो डॉग नहीं है, एंड लगा करके मी और है, दो लोग हैं। जब दो लोग होते हैं तो फिर यहाँ पर आपकी वर्ब जो है इज ना आकर के फिर आर हो जाएगी। ठीक है, अब काफ़ी सारे लोग सेटिस्फाइड होकर के शांत बैठ गए होंगे। शांत नहीं बैठना, अब दिमाग चलाना है। क्यों दिमाग चलाना है कि मी तो ऑब्जेक्टिव केस का है, इसके हिसाब से वर्ब कैसे उधर आगे आ गई। बात आपकी सही है, बात आपकी सही है, लेकिन हमने अभी जो लेक्चर्स देखे तो उसमें ये भी देखा था कि this is the boy who में हु यहाँ पे आ रहा था और उसके बाद फिर यहाँ पे वर्ब आई थी उस बॉय की या आई मी के अकॉर्डिंग। लेकिन आप ध्यान दो कि भले ही यहाँ पर ये ऑब्जेक्टिव केस मान के चलो, कैसे भी केस मान के चलो, लेकिन फॉलो ये अपनी नेक्स्ट वर्ब ही करता है, क्योंकि रेफरेंस यहाँ पर जो है, ये रेफरेंस जो दिया गया है वो पीपल का नहीं दिया गया है। ये रेफरेंस जो ये बात जो लिखी हुई है वो बात जो मेरे और उस डॉग के बारे में लिखी हुई है, इसका मतलब यहाँ पे सब्जेक्ट प्लूरल है, इसलिए यहाँ पे आ आएगा। रेफरेंस की वजह से यहाँ पर हो रहा है, सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट की वजह से नहीं हो रहा है। तो ये सब्जेक्ट और वर्ब एग्रीमेंट ना होकर कि डिसएग्रीमेंट भी कह सकते हो कि वो एग्रीमेंट ना होते हुए भी उसको डिसएग्रीमेंट होते हुए भी उसको एग्रीमेंट में कन्वर्ट कर रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पर आर आएगा और दैट आएगा, यहाँ पे दैट और यहाँ पर आर। अब बात करते हैं इंटरोगेटिव सेंटेंसेस में। इंटरोगेटिव मतलब क्या है कि जब सेंटेंस में स्टार्टिंग में हम लोगों को डब्ल्यू एच WORDS मिले, कौन से WORDS मिले? W H words. W H words क्या होते हैं भाई? डब्ल्यू एच WORDS का मतलब who, when, where, how much, how long, W और एस से स्टार्ट होने वाले सारे सारे WORDS जब सेंटेंस के स्टार्ट में आते हैं तो कंजंक्शन अगर हमें बीच में लगाना है तो अपने पास केवल एक ही वर्ड होता है जिसका नाम है दैट। दैट जो है वो न्यूट्रल के तौर पे माना जाता है, वो सबके लिए यूज हो सकता है, कॉमन मान लो। आज से देखें, with whom will you consult, तुम किसके साथ में कंसल्ट करोगे, डिस्कस करोगे। Is that it is a question for me, और ये मेरे लिए, मेरे लिए प्रश्न ये है कि तुम ये बात किससे, किसके साथ कंसल्ट करो, किसके साथ डिस्कस करोगे, किसके सामने रखोगे। तो यहाँ पर ये इट में आई छोटा बनेगा। क्वेश्चन मार्क क्यों आया? क्वेश्चन मार्क आया इसकी वजह से क्योंकि स्टार्टिंग में सेंटेंस हमारा इंटरोगेटिव है। दूसरी बात यह कि हमें यहाँ पे केवल और केवल लगाना पड़ेगा that. Who is the boy who helped you in in your difficulty, वो कौन सा लड़का है जिसने तुम्हारी मुसीबत में मदद की। तो ध्यान दें तो ये सब्जेक्ट है, ये वर्ब है, ये सब्जेक्ट है, ये वर्ब है, और बाकी का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन चला गया है। तो सेंटेंस का पेयर तो एकदम सही बन रहा है सब्जेक्ट और वर्ब का। लेकिन एक बात और भी है कि यहाँ पे दो दो who कैसे आ रहे हैं, आप ये कहोगे बात तो आपकी सही है, लेकिन रूलिंग ये कहती है जब सेंटेंस अपना इंटरोगेटिव होता है, डबल वर्ड से स्टार्ट होता है, तब हाँ वहाँ पर who, which और कुछ भी यूज़ ना करके केवल यूज़ करते हैं that. Where is my key, मेरी चाबी कहाँ है, तो वेयर आने की वजह से यहाँ पर आएगा that. That is very important. तो ये यहाँ पे एज अ कंजंक्शन भी है और इस वर्ब का ये सब्जेक्ट भी बन रहा है। ठीक, मेरी चाबी कहाँ है, ये चीज़ ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस तरह से सेंटेंस ही बनेंगे। तो ये अपने सारे सारे सेंटेंस हमारे अब सही हुए। फिर आगे देखते हैं फॉर इंडेफिनिट प्रोनाउंस। जब हम लोग इंडेफिनिट प्रोनाउंस का यूज़ करते हैं तब वहाँ पर हम लोग वेरी गुड कुछ भी यूज़ नहीं करेंगे, वहाँ पे कंजंक्शन के तौर पे हम लोग दैट का यूज़ करते हैं। समझो कैसे, पहले तो इनको समझ लो इंडेफिनिट प्रोनाउन क्यों है। The same, the only, all है, सम है, ये हम लोग पढ़ेंगे डिटेल में, फ्यू भी पढ़ेंगे, लिटिल भी पढ़ेंगे, every one, everybody, no one, nobody, something, nothing, ये सब पढ़ेंगे डिटेल में एक एक करके आगे। अब हमें ये देखना है कि जब भी हमें सेंटेंस के बीच में कंजंक्शन मिले, who, which, whom, जो भी आपको मिलता है, उसके पहले में कोई ना कोई नाउन या प्रोनाउन मिलेगा। हाँ, यहाँ पर नाउन दिए हैं। अगर इन नाउन्स के ठीक पहले इंडेफिनिट प्रोनाउन आ जाते हैं, जैसे कि द ओनली, द फ्यू, और यहाँ पर कुछ भी नहीं है, यहाँ पे कोई भी ऐसा वर्ड नहीं है, तो जब ये शब्द आते हैं तब ये स्पेसिफिक सेंस में आते हैं, स्पेसिफिक सेंस। अब आप कहोगे सर लास्ट वाला सेंटेंस जरा ध्यान से देखो, देख लो भाई, everyone knows the girl whom you invited, उस लड़-, जिसको तुम, जिस लड़की तुमने इनवाइट किया है ना, उस लड़की को सभी लोग जानते हैं। तो ये भी यहाँ पे स्पेसिफिक सेंस में है। These are the few books which help you, ये थोड़ी सी ही वो किताबें हैं जो तुम्हारी मदद करेंगी। इसका मतलब ये है कि मदद करने वाली तो काफ़ी सारी किताबें हैं, लेकिन उनमें से भी कुछ ज़्यादा स्पेशल, तो कुछ ज़्यादा स्पेशल यानी कि स्पेसिफिक में भी कॉम्परेटिव या सुपर डिग्री, कुछ ज़्यादा ही, लेकिन यहाँ पे कुछ ज़्यादा ही नहीं है, ये कंफर्म है बस। कंफर्म यहाँ पर भी है बुक्स, लेकिन उनमें से भी कुछ और ज़्यादा confirm. This is the only boy who can help you, लड़के तो काफ़ी तुम्हारी मदद कर सकते हैं, जिनको मैं जानता हूँ, ये निश्चित भी है, लेकिन उनमें से केवल यही वो लड़का है, केवल यही वो लड़का है जो तुम्हारी फ़िलहाल मदद करेगा। तो यहाँ पर भी स्पेसिफिक सेंस में है। जब ये इस तरह से आते हैं तो ये स्पेसिफिक बन जाते हैं। तो उस सेंस में जब ये स्ट्रक्चर समझ लीजिए कि जब किसी सेंटेंस में हमें एक नाउन मिले, उस नाउन के पहले इनडेफिनेट प्रोनाउन मिलते हैं, इनडेफिनेट प्रोनाउन मिलते हैं, तो इनका जो सेंस होता है स्पेशल सेंस होता है। तो ये कंजंक्शन के तौर पर फिर यहाँ पर केवल और केवल दैट लाते हैं, केवल और केवल दैट लाते हैं। This is the only boy who can help you नहीं होगा, दैट कैन हेल्प यू वाली सेंटेंस आपको गलत लग रहा हो सुनने में, देखने में, लेकिन अब सही है। These are the few books which नहीं होगा, फिर से दैट ही होगा क्योंकि दैट कॉमन में आ जाता है। Everyone knows the girl whom you invited, ये सब्जेक्ट है, ये वर्ब है, ये सब्जेक्ट है और ये वर्ब है, कॉम्बिनेशन बराबर है, तो इसलिए यहाँ पर होम मेरा सही है। अब दैट क्यों नहीं हुआ? क्या यहाँ पे गर्ल के पहले इनमें से कोई वर्ड आया है क्या? आप कहोगे सर नहीं आया है। हालांकि देखिए एवरीवन एवरीबडी नहीं आता है, केवल इनमें से कुछ वर्ड्स आते हैं, ये वर्ड्स हैं ये। जब इनमें से कोई वर्ड आएगा तब ही वहाँ पे कंडीशन अप्लाई होगी। हालांकि एवरीवन एवरीबडी ये उसमें लिस्ट में आते हैं, लेकिन इनको डिस्कस करेंगे अगल-, अलग जगह, इनकी चीज़ें अलग हैं, इनका एप्लीकेशन अलग है, तो इसको नोट आप कर लेना।